Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और अभी शाम का टाइम है, इवनिंग का। तो जैसे कि मैं आप लोगों से आज का वीडियो जो है वो शेयर कर रही हूँ। मेरा जो काम वाम होता है, मतलब मज़दूरी समझ लीजिए, जो मैं मज़दूरी करती हूँ, अपनी जॉब करती हूँ। अब ऐसी कोई सरकारी नौकरी तो है नहीं है, प्राइवेट है, मज़दूरी वाला काम है मेरा भी। तो हम मतलब ऐसे ही बोलते हैं हमारे यहाँ, तो मतलब मज़दूरी टाइप में मैं काम करती हूँ। तो मेरा जो दिन भर का काम होने के बाद फिर उसके बाद मैं इवनिंग में अपना जो काम है वो स्टार्ट यहाँ से करती हूँ। फटाफट से वहाँ से उठने के बाद सारा समेट के रखने के बाद फिर सीधे किचन में आती हूँ। जितने बर्तन पड़े होते हैं, झाड़ू वगैरह लगानी होती है और चाय वाय के जितने भी बर्तन हैं खाने पीने के सारे मैं सबसे पहले ये वॉश करके यहाँ पर रख देती हूँ। और उसके बाद मैं झाड़ू लगाऊंगी और जो भी कार्तिक ने यहाँ वहाँ कपड़े निकाल कर फैलाए होंगे, मतलब नहाता है तो फिर वो अपने हाथों से हाँ खुद ही निकाल लेता है, क्योंकि इतना टाइम नहीं हो पाता ना मेरे पास कि उसको मैं सारी चीज़ें करके दूँ। कुछ काम वो भी कर लेता है और कुछ मैं भी करके देती हूँ। तो आज ना फटाफट से बस मैं इन कामों, जैसे कि मैं अपने काम से फ्री होती हूँ तो बस मैं सीधे यहाँ पर लग जाती हूँ। और आज थोड़ा सा मेरी हेल्प कर रहा है कार्तिक वीडियो बनाने में, तो बहुत हेल्प कर देता है। बर्तन मांजने के बाद झाड़ू सारी जगह लगाने के बाद छत में गई, पानी वानी डाला पेड़ पौधों में, उसके बाद सीधे नहा कर आई। और डेली मेरा नियम है, चाहे कुछ भी हो जाए, <laughs> मैं हमेशा, चाहे वो कोई भी सीज़न हो, मतलब विंटर हो या समर हो या बरसात का जो भी सीज़न हो, तो मैं नहाती ज़रूर हूँ शाम को, चाहे कुछ भी हो जाए, बस ठंडे पानी से मैं नहा लेती हूँ। क्योंकि दिन भर जब काम करो ना तो हवा भी चलती है और पूरे मतलब है ना गर्मी भी लगती है, तो पसीना पसीना हो जाता है ना शरीर, तो फिर मेरा मतलब एकदम चिपचिपा सा लगता है मुझे ना, बिल्कुल बेचैनी सी टाइप की होती है। जब तक मैं नहा नहीं लेती ना तो मुझे ऐसे लगता है कि मैं कुछ कर नहीं पाऊँगी। तो नहा तो लेती हूँ, फिर उसके बाद जब खाना ना बनाने के बाद ना और इच्छा होती है ना तो रात में भी नहा लेती हूँ मैं, रात के बारह बारह ग्यारह बजे ऐसे करके कभी कभार तो। तो ये मुझे बोलते हैं पता नहीं किस टाइप की ये क्या करती रहती है, रात रात को कौन नहाता है, इतनी इतनी रात को नहाती है, कोई मतलब कोई किसी को पता चलेगा तो क्या बोलेगा। तो वैसे मेरे ससुराल में पता है कि मैं दोनों टाइम नहाती हूँ और आ, वहीं से मतलब आदत हो गई है मेरी, क्योंकि इतनी गर्मी लगती थी ना पहले, वैसे वाले रूम थे मेरे, अब तो मैं यहाँ पर ज़्यादा समय रहने लगी हूँ तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन वहाँ जब सीट वाले में रहती थी ना तो बहुत गर्मी लगती थी, बहुत ज़्यादा।
तो वहाँ तो मैं तीन तीन बार हो जाते थे, नहा लेती थी। और अभी भी, अभी तो खैर कम हो गया है। और बस सीधे मैं फिर उसके बाद आ, किचन में आ गई थी और सारा काम करने के बाद ना उतना टाइम हो जाता है, साढ़े सात लगभग आठ बज जाते हैं। और आजकल ना बहुत जल्दी भूख भी लग जाती है, जब काम करने लगूँ ना तो भूख भी लग जाती है और मेरे हस्बैंड ना बिल्कुल आते हैं और नौ बजे अब आजकल खाना चाहिए होता है। हाँ क्योंकि वो बहुत ही कम है जो शाम को नाश्ता वगैरह कुछ कर लें। हम लोग तो फिर भी थोड़ा बहुत चाय के साथ टोस्ट हो गया, ब्रेड हो गया या फिर कुछ भी आ, रखा रहता है वो खा लेते हैं, लेकिन वो नहीं करते हैं ज़्यादा तो चाय बस पी लेते हैं। और आज यहाँ पर देखिए कार्तिक क्या कर रहा है। आज बोल रहा था मम्मी मैं भी हेल्प करूँगा। मतलब कि मैंने जब से आप लोगों को एक बार बताया होगा, शायद आप लोग हाँ मेरे चैनल पर कंटिन्यू जुड़े हैं, जैसे कि कशिश ब्लॉग पे और मैंने बताया आपसे कि कुछ काम ऐसे हैं बच्चों से मैं करवाती हूँ, जैसे तो मैं इन पॉइंट देकर करवाती हूँ मतलब आज इतने नंबर मिलेंगे तुमको, इतने ये काम करोगे तो इतना नंबर मिलेगा। तो जब से ना ऐसे ही करने लगा है कार्तिक, हर काम में मतलब ना उसको नंबर चाहिए होते हैं तो वो बहुत काम कर देता है आजकल। अपने मन से आजकल पूजा भी करेगा, नहाएगा मतलब सबसे पहले मॉर्निंग से ही उसका हाँ मैंने जो रूटीन बनाया हुआ है, सारी चीज़ें लिख लिख के कि इस टाइम पे ये करोगे, ये काम करोगे तो पॉइंट मिलेगा। तो वो है ना बड़े खुशी खुशी से सारे काम करता है, बिल्कुल ज़बरदस्ती तो करनी ही नहीं पड़ती है। तो वही मैं यहाँ पर उसको थोड़ा सा लाड़ कर रही हूँ, क्योंकि वो बोल रहा था मम्मी मुझे इसमें भी ज़्यादा पॉइंट देना, क्योंकि मैं आटा गूँथ रहा हूँ ना। तो और आज का आटा सच में यकीन नहीं हो रहा मुझे भी, इतना परफेक्ट आटा लगाया कार्तिक ने कि मुझे ना बिल्कुल पता नहीं एकदम से लगा अजीब सा। अच्छा मैं थोड़ी सी तारीफ़ भी कर देती हूँ ना तो आप लोगों के कमेंट्स आते हैं फिर कि अपने बेटे को ही, बेटे की ही नज़र लगाती हो। हाँ तो मतलब निकल आता है मुझसे, ठीक है, तारीफ़ नहीं करते। तो देखिए यहाँ पर कार्तिक आटा लगा रहा है, तब तक मैं यहाँ पर खाना की तैयारी भी करते जा रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ पनीर की सब्ज़ी और चावल। अच्छा चावल को आ, मतलब मैं है ना हाँ ये थोड़े से साफ़ वाले चावल है जो मैं ले आई थी, तो जल्दबाजी में मैं फटाफट से रख देती हूँ, क्योंकि हाँ इनमें कोई कंकड़ पत्थर कुछ भी नहीं होता। मतलब थोड़ा सा महंगा ले आई थी, क्योंकि एक तो क्या है ना, सुबह शाम थोड़ा जल्दबाजी होती है जॉब के कारण ना, तो फिर अखरता नहीं है। क्योंकि देखिए जितने टाइम हम इनको साफ़ थोड़ा कम मतलब रेट के लिए आएंगे सस्ते वाले, तो फिर उनको साफ़ करना पड़ेगा और फिर डबल मेहनत लग जाती है, साफ़ भी करो और टाइम भी वेस्ट होता है, और मेरे पास होता नहीं है इतना टाइम।
आ, इतने सारे काम होते हैं अब आप लोग तो समझ सकते हो ना। आ, घर के काम फिर मेरी जॉब का भी और यूट्यूब का भी काम। यूट्यूब का भी काम ना इतना ज़्यादा बढ़ जाता है मुझे अब। उसमें फैमिली ब्लॉग में तो मैं खैर अभी दो तीन दिन में एक वीडियो डाल पाती हूँ क्योंकि अगर रोज़ कर पा रोज़ करूँगी ना तो फिर मैं वीडियो ही नहीं बना पाती हूँ। मॉर्निंग से जो स्टार्ट करती हूँ ना तो फिर मैं वही सोचती हूँ कि कैसे क्या करूँ। तो बस थोड़ा सा सेट हो जाए आप लोगों से मैं बताती जाती हूँ इसीलिए तो मैं फिर करती हूँ। हाँ फिर मैं कंटिन्यू देखती हूँ कब हो पाता है, अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकती। और यहाँ देखिए मैं छू कर देख रही थी कि आटा कैसा बना है तो कार्तिक का इतना अच्छा आटा बहुत अच्छा बनाया उसने। और यहाँ पर देखिए मैंने पनीर काट के रखा है और ये थोड़ा मतलब मैंने प्याज, टमाटर को अच्छे से पका लिया था और सॉफ्ट करके और उसको ठंडा करके और ग्रेवी बना ली मतलब मिक्सर जार में पीस लिया। और अभी यहाँ पर मैं मसाला थोड़ा सा भूनूँगी, जैसे कि अभी मैं इसमें थोड़ा सा तेल डाला है बिल्कुल। अच्छा एक पनीर की सब्ज़ी जो है ना, बहुत कम ऑयल में भी बन जाती है और ज़्यादा ऑयल में भी बनती है, लेकिन इसका जो कम ऑयल वाला जो वर्जन होता है ना, मैं वो ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है। जैसे कि अभी मैंने प्याज और टमाटर को मतलब एक दो चम्मच में मैंने भून लिया, उसको सॉफ्ट करके, वो सॉरी ठंडा करके पीस लिया। अभी देखिए मैंने कड़ी पत्ता डाला है, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, दो काली मिर्च, एक लौंग, ये इतनी चीज़ें मैंने डाली हैं। और उसके बाद सूखे वाले मसाले डाले हैं। इनको कुछ ही सेकंड के लिए अच्छे से भूनना है और बिल्कुल धीमी आंच पे, आ, क्योंकि मैंने गैस वैसे भी बहुत धीमी आंच पर रखा हुआ था, तो जिससे ना मसाले ना जलें। तो उसको अच्छे से भूनने के बाद मैंने सारी ग्रेवी डाल दी है ये, और मिक्सर जार में जितना मसाला लगा हुआ था वो भी मैंने पानी डालकर घोल के उसमें डाल दिया है। अब इसको बहुत अच्छे से भूनना है, इसको तब तक भूनना है जब तक कि ऑयल दिखने ना लगे, ये तो आपको पता चल ही जाएगा। और यहाँ पर बस मैं पनीर मसाला डाल रही हूँ। और अभी देखिए <laughs> फिर से शुरू हो गया, कह रहा था मैं अभी मसाला चला रहा हूँ, तो कार्तिक यहाँ पे मसाला चलाने लगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने चावल चढ़ा दिए हैं और पनीर थोड़ा सा ज़्यादा ही था, लेकिन कार्तिक ने खा लिया ऐसे ही, अभी खाया है, आटा लगा रही लगा रहा था ना तभी उसने थोड़ा सा खा लिया है, तो कोई बात नहीं, चलता है, जो पसंद आता है वो खा लेता है।
तो देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन गया था, खुशबू आने लगी थी अच्छी और अभी एक और ले लिया। <laughs> अभी बोल रहा था, मम्मी एक और चाहिए। तो उसने ले लिया और बस यहाँ पर देखिए मैं मसाला अच्छे से मिक्स करने के बाद और इसमें मैंने पानी डाल दिया, जितनी मुझे ग्रेवी चाहिए उस अनुसार मैंने इसमें पानी डाल दिया। अब इसको अच्छे से मैं हाँ बॉईल कर, उबाल मतलब अच्छे से बॉईल लगा लूँगी और ऊपर से धनिया पत्ता डाल दूँगी। तो बस सब्ज़ी हमारी जो है बहुत अच्छे से रेडी है। तो आज ना मलाई बिल्कुल नहीं थी दूध की गंजी में ना बिल्कुल मलाई नहीं थी, वरना इसमें मलाई डालो ना तो और भी बहुत अच्छी एकदम मतलब क्रीमी टाइप का जो टेक्सचर होता है ना वैसी लगती है। लेकिन आज मैंने देखा तो उसमें थी ही नहीं। और यहाँ पर बस उसके बाद सब्ज़ी बन गई थी तो मैं यहाँ पर मैंने सोचा अब थोड़ी सी पूड़ियाँ ही तल दे रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को पूड़ियाँ काफ़ी दिनों से नहीं खाई हैं और उन्हें बहुत पसंद है। पूड़ी पराठे ना उनको बहुत पसंद है। तो बस मैं बना दे रही हूँ उनके लिए सरप्राइज़ <laughs> क्योंकि अभी आए नहीं है तो फटाफट से मैंने सोचा चलिए हाँ थोड़ी सी ही बनाना है और गिनती की मैंने मुश्किल से आठ दस ही बनाई होंगी क्योंकि जब भी पूड़ी बनाती हूँ ना तो या तो ये कार्तिक और ये ही खाते हैं। मैं बहुत कम खाती हूँ, बहुत ही नाम मात्र के लिए। हाँ एक आध दो ले ली ना तो बहुत है, नहीं तो मैं नहीं खाती हूँ। तो देखिए सारी पूड़ियाँ सेक गई हैं, अब मैं थोड़े से पापड़ भी सेक ले रही हूँ। खाना सारा कंप्लीट हो जाएगा। और खाना के साथ ना थोड़ा बहुत सैलेड होना चाहिए, लेकिन अभी सैलेड ना उतना अच्छा नहीं लगता जितने अच्छे अभी हम लोग को पापड़ लग रहे हैं। बाकी आप लोगों का तो मुझे पता नहीं क्या मतलब सैलेड ले रहे हैं या नहीं, तो अपनी अपनी पसंद है, देखते हैं। तो आप लोग बताया करें कि आप लोग क्या कैसा करते हो। और एक यहाँ पर बस देखिए पापड़ भी मैंने तल लिए हैं और अभी मैं सारा खाना जो है वहाँ ले जाकर और रख लूँगी। सबसे पहले मैं प्लेट लगा दे रही हूँ मेरे हस्बैंड के लिए, क्योंकि मैंने बताया था उनको भूख लगती है ना, तो फिर वो दस मिनट बाद ही हाथ पैर मुँह धोकर थोड़ा बैठते हैं और उसके बाद बोलते हैं कि खाना लगा दो। तो मैं उनके लिए खाना लगा रही हूँ, फिर उसके बाद पूरा खाना हम वहीं रख लेंगे। तो ये प्लेट आ, मैं आप लोगों को लगा के दिखा रही हूँ। ये है चावल और पूड़ी और ये सब्जी और साइड में रख लूँगी पापड़। तो ये हमारी जो थाली है वो रेडी है। और कैसी बनी आप, आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और रेसिपी कैसे लगी वो भी बताइएगा। अच्छा बहुत सिंपल रहती है, लेकिन ये है पनीर की जो रेसिपी है ना बहुत सिंपल होती है, फटाफट से बन जाती है, झटपट से।
तो देखिए हम लोगों ने खाना रख लिया है और यहीं पर सब लोग खा रहे हैं। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।